नमस्कार साथियों, आज हम एक ऐसी वैकेंसी की बात करेंगे, एक ऐसी भर्ती की बात करेंगे जो महिलाओं के लिए विशेष तौर पर सरकार द्वारा, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा लाई गई थी। मुख्य सेविका भर्ती। मुख्य सेविका भर्ती ये जुलाई अगस्त में आई थी और इसका फॉर्म भरे जा चुके हैं, फॉर्म जो है कंप्लीट हो चुके हैं और इसको लखनऊ UPSSSC द्वारा ये एग्ज़ाम कंडक्ट कराना है और ये एग्ज़ाम के फॉर्म फिलअप किए गए हैं। इस एग्ज़ाम में फॉर्म भरने के लिए जो योग्यता थी वो ग्रेजुएशन था। ग्रेजुएशन सारे ग्रेजुएशन को नहीं, इसमें ग्रेजुएशन ऐसे विषय से होना चाहिए जैसे समाजशास्त्र से, सोशलॉजी जिसे कहते हैं, सोशल वर्क से, समाज कार्य जिसे कहते हैं, या गृह विज्ञान जिसे होम साइंस कहते हैं, होम साइंस से बीएससी जैसे हो, या जो है समाजशास्त्र से जो बीए हो, तो ये, या बाल विकास के साथ ग्रेजुएशन हो, इस तरह चार दो चार ही विषय के लोग ही इसमें भर सकते हैं। इसलिए ये इसमें जो महिलाएं, जो हमारी बहनें इसमें फॉर्म भरी हुई हैं, उनके लिए बहुत ही सुनहरा सुनहरा अवसर है। मैं ऐसे महिलाओं को लिए कहना चाहूँगा कि इसमें जो है, जो योग्यता निर्धारित की गई थी 21 वर्ष से 40 वर्ष की आयु को लिया गया था, और साथ में ऐसी महिलाएं जो ग्रेजुएशन हो, इन जो मैंने भी जो विषय बताया इन विषय के साथ ग्रेजुएशन हो, और साथ में वो पेट पीटी पेट को परीक्षा दी हो, कितने नंबर आए हो ये मायने नहीं रखता, पेट पेट उन्होंने पेट की में जो है उन्होंने सम्मिलित हुए हों, ऐसे लोग पेट मतलब करना इसमें था। पेट में तो कोई पासिंग मार्क नहीं रहता कितना में क्या होना चाहिए, लेकिन पेट का जो सम्मिलित कुछ भी अंक हो वो फॉर्म भर सकता। पेट की परीक्षा में कोई भी अंक हो वो इस फॉर्म को भर, पेट और ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन सोशल वर्क या गृह विज्ञान या समाज कार्य से और साथ में पेट हो, वो इस फॉर्म को भर चुके, फॉर्म भरे जा चुके हैं। इसलिए अब कोई ऐसा नहीं है कि अब लोग भर सकते हैं, नेक्स्ट टाइम वो भर सकते हैं। अब इसमें सैलरी की बात किया जाए, सैलरी बहुत ही अच्छी है, बहुत ही है महिलाओं के लिए जो सैलरी है ये लगभग पचास हज़ार के लमसम ये सैलरी बनेगी जब ज्वाइनिंग करते वक्त, हो सकता है पैंतालीस से लेकर पचास हज़ार तक। और ये पद एक ऐसा पद है जो महिलाओं के लिए रोचक पद है। इसमें महिलाओं को काम करने में मज़ा आएगा। जैसे टीचिंग के काम में महिलाओं को कहा जाता है कि महिलाएं टीचिंग का काम बहुत ही अच्छा करती है, वैसे ये भी पद है, इस पद में काम करने में ही मज़ा आएगा। अब ये पद में कार्य क्या है, मैं ये थोड़ा सा प्रकाश डालना चाहूँगा, चूँकि ये पद में महिलाओं को ये पद ही बाल विकास पुष्टाहार मंत्रालय के अंतर्गत आता है, तो ये ये, ये पद के अंतर्गत जो आंगनबाड़ी है या समाज में और जो कार्य हैं इस तरह के जो स्वास्थ्य संबंधित है, स्वास्थ्य, उसमें ये एक तरह से इंस्पेक्टर का काम करेंगी, आंगनबाड़ियों का इंस्पेक्शन करेंगी, ये जांच करेंगी। ये आंगनबाड़ी कार्यकर्ता नहीं है। कुछ लोग कंफ्यूज थे, मुझसे पूछ रहे थे कि क्या ये आंगनबाड़ी कार्यकर्ता है? नहीं, ये आंगनबाड़ी कार्यकर्ता नहीं है, वो, वो एक संविदा के आधार पर भर्ती किए जाते हैं। ये परमानेंट पद है। इस पद में अच्छी खासी सैलरी है, समाज में एक अच्छी आपकी रिपुटेशन रहेगी और आपके कार्य इतने गजब के हैं कि आप सुन के हैरान हो जाएंगे। आपको इंस्पेक्शन करना है, जा जा के चेक करना है समाज में फैले हुए रोगों को। आप एक ऐसा माने मिनी डॉक्टर आप हो गए, आप एक डॉक्टर के पद जैसे का बिहेव करें। बच्चों का क्या कुपोषण हो रहा है समाज में, क्या हो रहा है समाज के अंतर्गत जो इनके बॉडी है उसमें जाके चेक करना है कि बच्चों को कौन कौन सी बीमारियां हो रही हैं, महिलाओं को कौन कौन सी बीमारियां हो रही हैं, प्रसव में कौन कौन सी दिक्कतें आ रही हैं, प्रसव बच्चों को जो है नसबंदी, महिलाओं को नसबंदी होनी है, इस तरह के समाज में कार्य होने हैं। ये एक तरह से मान के चलिए कि बहुत ही अच्छे कार्य क्षेत्र वाला पद है। अब मैं इस पद के साथ साथ योग्यता की मैंने चर्चा कर ली। इस पद में एक खास बात मैं बता दूं आपको, इस पद में छब्बीस सौ तिरानवे वैकेंसी है और आयोग द्वारा ये कहा गया है कि इसके पंद्रह गुना लोगों को लिखित परीक्षा में बुलाया जाएगा, मुख्य परीक्षा जिसे कहेंगे। अभी स्क्रीनिंग होना बाकी है, जल्दी स्क्रीनिंग होना है। जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, हो सकता है दो चार दस दिन के बाद इन स्क्रीनिंग का आ जाए, कट ऑफ आ जाए कि कितने पीईटी वालों को इसमें लिया गया है। मैं बताना चाहता हूँ कि इसमें पंद्रह गुना उन्होंने आधिकारिक रूप से कहा, लेकिन पंद्रह नहीं, ये पचास गुना बुलाएंगे, क्योंकि लोग मिलेंगे नहीं। जो पीटी में कम से कम नंबर दस बीस पच्चीस नंबर पाएँ वो भी इसमें बुलाए जाएं, क्योंकि लोग कहाँ से मिलें, कितने आसपास गृह विज्ञान और समाजशास्त्र सोशल वर्क से ग्रेजुएशन करते हैं, इसलिए और साथ में पीटी हो, तो अतः इसमें सभी को बुलाया जाएगा। जिसने फॉर्म भरा है, जिसका फॉर्म सबमिट हो गया है सही से, वो इसकी तैयारी पे आज से ही लग जाए। इसका सिलेबस इतना अच्छा है कि आप पढ़ेंगे तो मज़ा आएगा। ऐसे ऐसे चीज़ें हैं, छोटी छोटी चीज़ें हैं जिसको आपको मज़ा आएगा। महिलाओं संबंधित रोग क्या है, बच्चों का रोग क्या है, विटामिन्स कहाँ से पाए जाते हैं, विटामिन्स क्या क्या हैं, इस तरह सब विवाह क्या है, जाति लिंग धर्म के आधार पर भेद क्या है, ऐसे छोटे छोटे टॉपिक है। अब मैं इसके जो है एग्जाम के बारे में बता रहा हूँ। इसका एग्जाम दो घंटे का होगा, एक सौ बीस मिनट का होगा, सौ प्रश्न होते होंगे, प्रत्येक प्रश्न का एक अंक होगा। इसका निगेटिव मार्क भी है, इसमें वन फोर्थ निगेटिव मार्क है। चूँकि जितने भी एग्जाम UPSSSC कंडक्ट कराता है उसमें सभी में निगेटिव मार्क वन फोर्थ रहते हैं, तो इसमें भी वो उन्होंने रखा है वन फोर्थ निगेटिव मार्क होंगे। अभी नोटिफिकेशन जब मुख्य परीक्षा का होगा तो फिर से आएगा, हम फिर से पढ़ेंगे, लेकिन अभी तक जो मेरी जानकारी है आयोग की वेबसाइट में उसमें निगेटिव मार्क है। और जो इसका सिलेबस है बहुत ही गजब का सिलेबस है। मैं सिलेबस आपको इसमें डाल दूंगा अपने वीडियो में, आप उसे रोक के पहुँच करके देखिए, बार बार पढ़िए, उसको समझिए, नोट करिए। चूँकि मैं इस टॉपिक पे आपको वीडियो बनाने का मेरा इस यही मकसद है कि महिलाएं अपने पैरों पे खड़ी हों और इस इसको इस अवसर को जाने ना दें। बहुत जमा काफ़ी दिनों के बाद इतना पद आया है। 2006 में पद आया था, वो भी एग्ज़ाम पूरी तरह से पूरी तरह से नहीं हो पाया। ये उसके बाद कई साल बाद ये पद आया, इतना ढेर सारा पद। इसे ढेर सारा ही पद कहा जाता नहीं, दस बीस पचास पद आते हैं, पता ही नहीं चलता कब क्या हो गया। पहली बार लगभग तीन हज़ार पद आए, हो सकता और बढ़ जाएं पद, लेकिन मैं ये मान के चल रहा हूँ सभी लोग जो इसमें एलिजिबल हैं, जो फॉर्म डाले हैं, वो तैयारी में आज से ही जुड़ जाएं। इसका सिलेबस मैं डाल दूंगा। इसकी इसका स्टैंडर्ड क्या होगा, स्टैंडर्ड टेंथ क्लास का स्टैंडर्ड होगा। यदि गृह विज्ञान टेंथ क्लास का पढ़ा है या टेंथ या ट्वेल्थ क्लास का जो चीज़ें पढ़ी हैं वही चीज़ें आनी है। इसलिए कोई ना मैथ, ना रीजनिंग, ना इंग्लिश, सिर्फ जीएस जीएस जीके कह लीजिए, सब चीज़ों पे आना है। मैं चूँकि समाजशास्त्र बहुत ही गहराई से पढ़ा हूँ, आप चूँकि आप लोग कहेंगे कि समाजशास्त्र हो सकता है मैं झूठ बोल, देखिए मैं समाजशास्त्र के मेरे पास बुक है सोशल वर्क, ये समाजशास्त्र को संगीता तेज की बुक है। मैंने पीसीएस में इस विषय को रखा था, तो मैंने इसको बहुत गहराई से पढ़ा है और इसको आप लोग भी पढ़िए और इसमें जो है पूरी तरह से इसको अपने आप को नौकरी में लाइए। दो घंटे का पेपर है और इसमें लगभग पचास हज़ार का वेतन है। सभी लोग इसमें ये जान लीजिए कटाव में सभी लोग आएंगे। इसमें का जो है एग्ज़ाम का स्तर बहुत ही सरल है, अच्छा है, बहुविकल्पी प्रश्न है। इसलिए इस वीडियो बहुत लंबी ना हो, इसलिए ये मैं छोटा करना चाहूँगा वीडियो को। अगली अगले भाग में इसमें क्या-क्या पूछे जाते हैं, एक एक छोटे छोटे टॉपिक में मैं वीडियो बनाऊंगा, आप लोग कमेंट करिएगा। इसके जितने भी एक एक सिलेबस के एक एक टॉपिक में मैं वीडियो बनाऊंगा, आप लोग उसको पढ़िए, समझिए। मैं इसको बहुत ही अच्छे से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। इसमें देखिए विटामिन्स के बारे में, दवाइयों के बारे में, छोटी-छोटी चीज़ों के बारे में प्रश्न पूछे गए। समाज, समाज की महिलाओं को समाज के अंदर कार्य करना है, समाज से संबंधित छोटे-छोटे चीज़ें इसमें पूछा जाएगा। इसलिए वीडियो बहुत लंबी ना हो, इसलिए मैं वीडियो को ख़त्म करता हूँ। धन्यवाद।